तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे आपके क्लास 11 के सिलेबस से एक और chapter brotherhood by Octavio Paz. तो हम इसे स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके क्लास 11 के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, वरना दोस्तों हमारे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट चेक करें। तो चलिए अब पोएम को स्टार्ट करते हैं। तो पोएट कहते हैं I am a man, मैं एक इंसान हूँ। लिटिल do I last, यानी कि पोएट इस दुनिया में छोटे समय के लिए आए हैं। And the night is enormous. इसका यहाँ पर आप दो मीनिंग निकाल सकते हैं। एक तो ये कि पोएट के पास बहुत ही छोटा सा लाइफ है, लेकिन उनको बहुत काम करना है अपने लाइफ में, इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि the night is enormous. Life के बस कुछ ही दिन है, लेकिन काम बहुत करना है। और इसका दूसरा मीनिंग आप ये निकाल सकते हो कि जब पोएट मर जाएंगे, यानी कि जब उनकी डेथ हो जाएगी, फिर उसके बाद उनका हिसाब किताब शुरू होगा। जैसे दोस्तों कहते हैं ना कि मौत के बाद भी एक ज़िंदगी है और उस ज़िंदगी में हमारा हिसाब किताब होता है। आगे पोएट कहते हैं कि but I look up the stars right. इन सब के बावजूद, यानी कि पोएट को पता है उनके पास बहुत ही कम टाइम है और इस कम टाइम में उन्हें बहुत सारा काम करना है, तो इन सभी चीज़ों के बावजूद जब पोएट आसमान में देखते हैं तो तारे लिखते हैं। तारे लिखने का मतलब यह है कि दोस्तों तारे चमकते हैं। Unknowing I understand, I too am written. तो जब पोएट आसमान में देखते हैं तो उन्हें तारे चमकते हुए नज़र आता है, फिर उन्हें बिना जाने ये समझ में आ जाता है कि वो भी लिखे जा रहे हैं। And at this very moment someone spells me. और इसी मोमेंट में पोएट का कोई नाम पुकारता है या कोई पोएट को लिखता है। इसका दोस्तों असल में मीनिंग ये है, हर मोमेंट में कोई ना कोई पोएट के बारे में जानता है या पोएट के बारे में पढ़ता है जब वो इस पोएम को पढ़ता है। और जब कोई भी बंदा इस पोएम को पढ़ता है तो वो इस पोएट का नाम लेता है। इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि समवन स्पेल्स मी। तो जैसे अभी हम इस पोएम को पढ़ रहे हैं तो वैसे हम इस पोएट का नाम भी ले रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि जब भी कोई भी मोमेंट में इस पोएम को पढ़ेगा तो वो मेरा नाम लेगा, इसलिए मैं लिखाता हूँ आई टू एम रिटेन। तो दोस्तों यहीं पर ये छोटी सी पोएम एंड होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले, क्योंकि मैं वहाँ पर स्टूडेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहता हूँ। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ।